करने वाले तो आज चर्चा करने वाले हैं। माननीय हाई कोर्ट ने, आपको बता दूं, हाई कोर्ट ने आरक्षण खत्म किया, तेरह परसेंट होल्ड नहीं कर सकते आप। याद रखिएगा, फर्स्ट स्टेज में आप नहीं कर सकते। पहले मैं आपको पूरा उसका न्यूज पढ़ के सुना देता हूँ, उसके बाद हम लोग किसकी चर्चा करेंगे, mp police की चर्चा करेंगे। ठीक है, चलिएगा फिर पहले मैं आपको इसकी पूरी न्यूज बता देता हूँ, पूरा इसका गैजेट दिखा देता हूँ, उसके बाद हम अपनी चर्चा आगे बढ़ाते हैं। ठीक है, इससे पहले आप लोग अगर नए हैं तो सेशन को शेयर जरूर कर दीजिएगा। ठीक है, चलिएगा, देखिए ये रहा आपका, तो याद रखिएगा। तो एमपीपीएससी न्यूज है कि हाई कोर्ट ने राज्य पात्रता परीक्षा से आरक्षण खत्म किया, तेरह परसेंट होल्ड नहीं कर सकते हैं। सबसे पहली बात याद रखिए, तेरह परसेंट होल्ड नहीं कर सकते हैं पात्रता परीक्षा में। ठीक, याद रखिएगा। आगे देखिए, ये कल की न्यूज है आपका, यहां देखिए। तो देखिए, गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश के लिए Madhya Pradesh public service commission Indore Madhya Pradesh employ selection board द्वारा आयोजित विभिन्न पात्रता परीक्षा में सत्ताईस परसेंट ओबीसी आरक्षण के चलते ओबीसी या समान दोनों वर्गों के तेरह तेरह प्रतिशत उम्मीदवारों के रिजल्ट होल्ड कर दिया जा रहे हैं। हाईकोर्ट ऑफ मध्य प्रदेश ने इसे अनुचित और असंवैधानिक घोषित करते हुए खत्म करने का आदेश कर दिया है। ठीक, क्या कर दिया, खत्म करने का आदेश कर दिया है। और मैं इसे अच्छे से विजुअल करा देता हूं जिससे कि आप लोग सही से पढ़ सकें। ठीक है, पात्रता परीक्षा, याद किसमें आपका पात्रता परीक्षा में आरक्षण विवाद सुरेंद्र कुमार रीवा बनाम मध्य प्रदेश के लोक सेवा आयोग इंदौर के लिए है। ठीक है, देखिए क्या मामला, देखिए रीवा जिले के सुरेंद्र कुमार ने मध्य प्रदेश राज्य पात्रता परीक्षा दो हज़ार बाईस तेईस में भाग लिया। राज्य पात्रता परीक्षा का जब परिणाम आया तब मध्य प्रदेश के लोक सेवा आयोग ने अभ्यर्थी का रिजल्ट यह कहकर होल्ड कर दिया कि आपका नाम तेरह परसेंट काल्पनिक लिस्ट में है, जब तक मामला कोर्ट में चलेगा तब तक आपका रिजल्ट रुका रहेगा। वहीं दूसरी ओर असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती का आवेदन आमंत्रित लिया गया और जिसकी परीक्षा तिथि 9 जून 2024 को घोषित कर दी गई। अभ्यर्थी ने सबसे पहले मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग इंदौर के समक्ष आवेदन प्रस्तुत किया और अपनी समस्या का निराकरण मांगा, परंतु जब कोई समाधान नहीं मिला तो अधिवक्ता श्री दिनेश सिंह चौहान के माध्यम से जबलपुर स्थित हाई कोर्ट के मध्य प्रदेश में आया याचिका प्रस्तुत की गई। आगे देखिएगा, तो अधिवक्ता दिनेश सिंह चौहान की दलील, मामले की पैरवी कर रहे अधिवक्ता दिनेश सिंह चौहान ने माननीय कोर्ट को इस तथ्य से अवगत कराया कि किसी भी पात्रता परीक्षा में आरक्षण का नियम लागू नहीं होता। राष्ट्रीय स्तर पर होने वाली नेट जेआरएफ की परीक्षा हो या फिर किसी भी राज्य स्तर पर होने वाली पात्रता परीक्षा, वहां पर आरक्षण का नियम लागू नहीं होता है। आरक्षण उन पदों के लिए जारी किया जाता है, उन भर्तियों के लिए जहां पदों की संख्या निश्चित हो, लेकिन यहां मध्य प्रदेश राज्य पात्रता परीक्षा सिर्फ एक पात्रता परीक्षा जिसमें एक निश्चित अंक लाने वाला व्यक्ति क्वालिफाई कर जाता है, एक निश्चित अनुपात के साथ राज्य पात्रता परीक्षा में आरक्षण का नियम सिवाय उम्र और फीस के अलावा लागू नहीं होता है। ठीक है, और आगे क्या कहा है आपका, ध्यान सुनिएगा।
तो reservation conversion in eligibility test Madhya Pradesh high court verdict, ठीक है। माननीय उच्च न्यायालय अधिवक्ता दिनेश सिंह चौहान के तर्कों से सहमत होकर अभ्यर्थियों को मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की होने वाली असिस्टेंट प्रोफेसर ग्रंथपाल लाइब्रेरियन के चयन परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए आदेश किया है। यह खबर उन सभी अभ्यर्थियों के लिए बहुत शानदार जिनका रिजल्ट राज्य पात्रता तेरह परसेंट ओबीसी और तेरह परसेंट समान कैटेगरी में रोका गया है, वह भी असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती में शामिल होने के कदम उठा सकते हैं। अब देखिए इस न्यूज से आप लोग किस प्रकार फायदा होने वाला है तो आपको बताता हूं किस प्रकार, ठीक, किस प्रकार फायदा होने वाला अब मैं आपको बताता हूं। ठीक, देखिए आपको पता होगा कि mp police में तेरह परसेंट का क्या आपका काल्पनिक और तेरह परसेंट यूआर क्या क्या जारी किया गया, काल्पनिक यूआर यूबीसी जारी किया गया है। जब माननीय आपके कौन दिनेश सिंह चौहान ने कहा आप ये हाई कोर्ट में याचिका अपनी दायर की, काफी बच्चों ने इसे पिटीशन लगाया, तो क्या कोर्ट ने इसे एक्सेप्ट किया है, ठीक है, एक्सेप्ट कर लिया है अपनी क्या पिटीशन को, ठीक है। और दूसरी बात यहां पास याद रखिएगा, फर्स्ट स्टेज में इन्होंने क्या किया, फर्स्ट स्टेज में ही मतलब अभी आपका एक स्टेज और रह गया, फर्स्ट स्टेज में ही क्या आपका तेरह परसेंट होल्ड कर दिया गया, क्या तेरह परसेंट पर क्या रिजल्ट जारी कर दिया गया, ठीक है, जबकि ऐसा नहीं होता है, ठीक। तो इसी को इसी बात की इसी माध्यम से जो आपका चल रहा, तो जो आपका फिजिकल होगा, इसी में कई बच्चों ने क्या पिटीशन दायर की है, किसके लिए, तो mp police के फिजिकल के लिए, किसके लिए, mp police physical के लिए, पर भी क्या लागू हो सकता है कि नहीं हो सकता है, ये तो आगे देखने की बात होगी। लेकिन याद रखिएगा इसमें भी सेम इशू, सेम इशू है। इन्होंने फर्स्ट स्टेज में, किसमें आपका फर्स्ट स्टेज में क्या कर दिया, रिजल्ट जारी कर दिया, क्या कर दिया, तो रिजल्ट जारी कर दिया है, रिजल्ट जारी कर दिया है, ठीक, जारी कर दिया आपका, कर दिया है, ठीक, जिसका विरोध काफी बच्चों क्या करें, काफी बच्चे क्या करें, इसके विरोध करेंगे। फर्स्ट स्टेज में ना करके इसका जब द्वितीय स्टेज हो जाए, द्वितीय स्टेज आपका क्या फिजिकल है, उसमें ये आपके हंड्रेड मार्क्स का अंक जोड़े जाएंगे, उसमें उसे मिलाकर हमें क्या रिजल्ट जो जारी किया जाए, ठीक, तब तेरह परसेंट काल्पनिक आप लोग क्या जारी कर सकते हैं, तेरह तेरह क्या आपका यूआर और ओबीसी कर सकते हैं, ठीक है। चलिए और क्या आपकी कुछ क्योरी है, तो याद रखिए जो एमपी जो mp police वाले हैं, जो mp police वाले जो बच्चे हैं, तो खास करके याद रखिएगा अगर जो तेरह परसेंट में हैं, तेरह परसेंट काल्पनिक रिजल्ट पे होल्ड रुके हुए हैं, तो उनसे मैं यही कहूंगा कि एक बार कोर्ट का जरूर द्वार खटखटाएं, क्योंकि हो सकता है उसमें आपको क्या रिलीफ मिल जाए। क्योंकि आपको पता है कि इन्होंने क्या किया, mp police ने सिर्फ एक ही स्टेज में क्या कर दिया है, तो एक ही स्टेज में जारी कर दिया है, क्या जा, रिजल्ट जारी कर दिया किया है, जो कि वैध नहीं है, जो कि असंवैधानिक है, जो कि कोर्ट भी मानती है, क्या आपका, जो कि कोर्ट भी मानती है कि ये असंवैधानिक है। इन्होंने अपने तौर पर अपने तरीके से तेरह परसेंट तेरह परसेंट के होल्ड जारी किए हैं, रिजल्ट जारी किया गया है, ठीक है। और जो mp police तेरह परसेंट यूआर और तेरह परसेंट ओबीसी में है, तो जरूर इस चीज का आप लोग फायदा उठा सकते हैं अगर उठाना है तो, और आपको बता दूं अगर आप लोग नहीं उठा पाते हैं तो आपको उसी में तेरह परसेंट में ही आपको ऐड किया जाएगा, याद रखिएगा तेरह परसेंट ये यू आर और तेरह परसेंट आपका किस में ही आपका तो ओबीसी में किया जाएगा, कंसिडर किया जाएगा आप सभी को। अगर आप लोग चाहते हैं कि हमें एट आपका रिजल्ट जब जारी किया जाए जब आपका आपका फिजिकल हो जाए, फिजिकल मतलब first stage, first stage plus second stage को मिलाकर रिजल्ट जारी किया जाए, रिजल्ट जारी किया जाए तब सतासी तेरह का फॉर्मूला यूज किया जाए, तब वो सही माना जाएगा, वो संविधान माना जाएगा, एक कोर्ट भी मान चुकी है। ठीक, अब जो नेक्स्ट हियरिंग किसकी चल रही है आपकी mp police physical को लेकर चल रही है कि जो बच्चे काल्पनिक में उन्हें फिजिकल देना है कि नहीं देना, इसी चीजें कहाँ चल रही है आपकी को कोर्ट में चल रही है। लेकिन माननीय हाई कोर्ट ने माना है, जैसे कि एक परीक्षा आपकी जो राज्य पा-, राज्य पात्रता परीक्षा है उसमें उन्होंने क्या उसे सम-, असंवैधानिक माना है। ठीक है, तो इस, इससे सीधा तौर पर क्या साबित होता है कि आपको फर्स्ट स्टेज में आप किसी को भी क्या रिजल्ट जारी नहीं कर सकते जब आपका सेकंड स्टेज जो कि अंक दिए, दिया जाएगा, अगर उसमें मार्क्स नहीं होता जबकि बात थी, लेकिन इसमें अगले स्टेज में क्या आपके mp police में मार्क्स है, हंड्रेड मार्क्स होने वाला है, जिससे कि कई बच्चे जो तेरह परसेंट में जो है वो आपके सत्तासी में आ सकते हैं। ठीक, तो ये चीज चल रही है। ठीक है, चलिए बाकी किसी कुछ और पूछ पूछ सकते हैं। बाकी सबसे बड़ी आप लोग के लिए न्यूज यही थी। बिल्कुल गौरव, गौरव जी, जिसे जिसने लगाया है उसे को मिलेगा। और जो फिजिकल आपकी बता रहा है, चाहे जो अगर mp police की बात की जाए, अगर mp police की बात की जा रही है तो याद रखिएगा mp police physical जो आपको कब हो सकता है, तो mp police का आपको पता है कि आपका अचानक कब आपका, तो चौबीस से पच्चीस को आपका एमपी फॉरेस्ट गार्ड का क्या आपका फिजिकल कॉल के कॉल लेटर आ चुके हैं, किसके आपके एमपी फॉरेस्ट गार्ड के, फॉरेस्ट के। ठीक, कब आ गए आपके, तो चौबीस और पच्चीस को ये रहेंगे, पच्चीस को। ठीक, तो इसके बाद आपको कौन सा आपको बताया जा रहा है, बताया जा रहा है क्या, ठीक बताया जा रहा है कि आपके लगभग आठ जून, कब आपके, तो आठ जून से आपके कुछ प्रक्रिया स्टार्ट करवाई जा रही है, प्रक्रिया स्टार्ट करवाई जा रही है किसके लिए, तो mp police के लिए। किसके लिए आपका, तो mp police के लिए प्रक्रिया स्टार्ट करवाई जा रही है, किसके लिए, फिजिकल के लिए। ठीक है, अब क्या आपके सारे डी मतलब जो भी ग्राउंड की जो डिटेल्स थी सब मांग ली गई है, सारी चीज कर ली गई है। अब बताया जा रहा है कि आपके एमपी फॉरेस्ट गार्ड के बाद जो नेक्स्ट जो आपकी आ, फिजिकल है जो आपका mp police का रहने वाला है, जो कि कब से जून सिस्टम तो आठ जून, आठ और बारह जून के बीच कुछ ऐसा बताया जा रहा है कि इन दोनों के बीच कुछ तालमेल बैठ रहा है। ठीक है, चलिए सर तेरह वालों का फिजिकल तो होगा ना। अब देखिए अगर बुलाते हैं तो अच्छी बात है, अगर बुलाते हैं तो बहुत अच्छी बात है।
चलिएगा, तो आप लोग समझ चुके होंगे, जो मैं पिछले जो न्यूज़ बता रहा था उससे आप लोग समझ चुके होंगे कि मैं किस बारे में चर्चा कर रहा था आप सभी को। तो आपको बता दूं कि कोर्ट भी मानती है कि फर्स्ट स्टेज में आप रिजल्ट जारी नहीं कर सकते हैं, ये असंवैधानिक है। मतलब आपका पेपर 200 अंक का है, ठीक, मतलब आपका दो पेपर हैं, आपके दो पेपर हैं, ठीक है, दो पेपर, आपका एक पेपर ले लिया गया है और दूसरा पेपर क्या कह ये कह दिया गया है कि दूसरा पेपर आपको नहीं लेने दिया जाएगा क्योंकि आप पहले पेपर में क्या आपको रिजल्ट जारी कर दिया गया, आप उससे बाहर हैं। भैया आप उसे सेकंड पेपर देने का मौका दीजिए, जिससे उन दोनों को आप मिला के जो जब ऐड करेगा उसका, उससे जैसे मान लीजिए आपका फर्स्ट पेपर है, फर्स्ट पेपर में आपके 75 मार्क्स हैं और सेकंड पेपर आपको दे नहीं दिया जा रहा है। अगर सेकंड में भी आपके लगभग कुछ ऐसे 75 रहते हैं तो ये आपके तो बढ़िया नंबर हो गए। यही चीज़ कहाँ दलील कहाँ चल रही है, कोर्ट में चल रही है। तो इस चीज़ को माननीय हाई कोर्ट भी एक्सेप्ट कर ली है और जो mp police को फिजिकल को लेकर जो तेरह परसेंट जो बच्चे हैं काफ़ी काफ़ी तौर पर विरोध विरोध कर रहे हैं इस पर, ठीक है। और मुझे पूर्ण विश्वास है कि लोग इस चीज़ का क्या आप जीतेंगे। क्यों है? कि उनके पक्ष में क्या सच्चाई है। क्यों है? क्योंकि याद रखिए कभी भी फर्स्ट फेज में आप रिजल्ट जारी नहीं कर सकते अगर सेकंड फेज में क्या आपका अंक ना हो तो, अगर मार्क्स ना हो तो, मार्क्स ना हो तो, जबकि mp police के सेकंड मार्क्स में क्या आपके, तो सेकंड मार्क्स में क्या आपके, तो मार्क्स है हंड्रेड मार्क्स है। अगर उसमें मार्क्स नहीं होता तब आप लोग इसमें सतासी परसेंट तेरह परसेंट का फॉर्मूला लागू कर सकते थे। इसी।